नमस्ते साथियों, भारत सरकार के महत्वपूर्ण सरकारी योजना प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण 2024-25 से संबंधित आज की इस नई वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो साथियों, जैसा कि आप सभी को पता है कि 1 अप्रैल 2024 से प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के अंतर्गत वर्ष 2024-25 का जो काम है वो शुरू किया जाएगा, जिसके अंदर सबसे पहले तो लाभार्थियों की पंजीकरण किया जाएगा, उसके बाद दोस्तों फर्स्ट लिस्ट पब्लिश होगी और फिर फिर साथियों ऐसे सभी लाभार्थियों के खाते में पैसे ट्रांसफ़र किए जाएंगे। तो साथियों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को डिटेल जानकारी प्रोवाइड करूंगा कि साथियों कब से प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण 2024-25 के तहत नए लाभार्थियों का पंजीकरण का जो कार्य है वो शुरू किया जाएगा। उसी के साथ पंजीकरण शुरू होने के बाद जब लाभार्थियों की डिटेल्स पोर्टल में अपडेट होगी तो फिर जो पहली लिस्ट है दोस्तों वो कब पब्लिश की जाएगी और फिर लाभार्थियों के खाते में जो पैसे हैं वो कब ट्रांसफ़र किए जाएंगे। पूरी जानकारी मैं आप लोग को स्टेप बाय स्टेप तीन स्टेप के अंदर बताऊंगा, तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। यह वीडियो देखने के बाद साथियों आप सभी को पता चल जाएगा इस योजना के तहत नए लाभार्थियों को पंजीकृत करने से लेकर उनके खाते में पैसे ट्रांसफर करने की जो प्रक्रिया है वो वर्ष दो हज़ार चौबीस पच्चीस के अंदर कब से किए जाएंगे। तो चलिए साथियों वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी किए। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करते हैं, अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले ताकि इस प्रकार के कोई भी वीडियो हम कभी भी अपलोड करें तो सबसे पहली जानकारी आपको मिल सके। तो साथियों देख सकते हैं हमने जो है यहाँ पर अपना प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण की जो ऑफिशियल एनालिटिक्स डैशबोर्ड का वेब पोर्टल है साथियों वो हमने ओपन करके रखा हुआ है, जिसमें हमें काफ़ी सारे डिटेल्स देखने को मिल जाते हैं। प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण, आवास प्लस, उसी के साथ साथियों आर एच आई एस एस जो स्पेशल लाभार्थियों को आवास दिए जाते हैं उसके अंदर, और उसी के साथ आई ए वाई यानी कि इंदिरा आवास योजना की डिटेल्स भी। लेकिन साथियों अभी वर्तमान में प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण एवं आवास प्लस के तहत लाभार्थियों को इस योजना का लाभ दिया जाता है। वर्तमान में जो नए लाभार्थियों का पंजीकरण होगा वो आवास प्लस के तहत ही होगा। तो दोस्तों हम सिर्फ इन दो आ, जो योजनाएँ हैं, प्रधानमंत्री आवास योजना एवं प्रधानमंत्री आवास प्लस योजना, इन दोनों योजना के विषय में ही बात करेंगे। सबसे पहले जानेंगे साथियों कि जो नए पंजीकरण है वर्ष 2024-25 के लिए वो कब से शुरू किए जा सकते हैं। तो साथियों पोर्टल में जो डिटेल्स अपडेट है मैं आप लोग को दिखाना चाहूँगा। कुछ आ, दोस्तों जानकारी आ, मैं आप लोग को यहाँ पर निकाल के दिखा देता हूँ साथियों कुछ इस प्रकार से, जिसमें आप देख सकते हैं जो डिटेल्स हमारे सामने कुछ इस प्रकार से ओपन हुए हैं। इसमें अभी आपको जो एयर का देखने को मिलेगा दोस्तों वो तेईस चौबीस देखने को मिलेगा। लेकिन जैसे ही एक अप्रैल शुरू होता है तो नई फाइनेंशियल ईयर जो होती है इस आ, सरकारी योजनाओं के अंदर वो यहाँ पर 2024-25 का जो ऑप्शन है आपको देखने को मिल जाएगा। और जैसे ही नए ईयर शुरू हो जाते हैं तो दोस्तों आ, जो कार्य हैं वो नए ईयर के आधार पर करने का दोस्तों जो अनुमति है वो सरकार के द्वारा सभी राज्यों को दिए जाते हैं और उसके आधार पर सभी ब्लॉकों में भी वो जानकारी प्रोवाइड कर दिए जाते हैं। तो साथियों, जैसे ही एक अप्रैल शुरू होता है उसके बाद आ, सभी जो अधिकारी होंगे उनके पास ये अधिकार होगा कि वो नए लाभार्थियों का पंजीकरण करें। सिर्फ गवर्नमेंट की तरफ से जो जान नोटिस आती है दोस्तों उसका इंतजार करना होगा। जैसे ही गवर्नमेंट की तरफ से नोटिस दिया जाएगा उसके बाद लाभार्थियों का पंजीकरण करना स्टार्ट कर दिया जाएगा। तो साथियों, जैसे कि आप सभी को पता है अभी इलेक्शन है तो हो सकता है इसके वजह से अभी कुछ समय लाभार्थियों को इंतजार करना पड़े या फिर जो भी नियम है उसके अनुसार अगर इलेक्शन के बीच में भी रजिस्ट्रेशन होती है तो वो किया जा सकता है। लेकिन दोस्तों इलेक्शन के बीच में रजिस्ट्रेशन करना संभव अभी तो प्रतीत नहीं होता है क्योंकि आचार आदर्श आचार संहिता लागू है, उसके बीच में रजिस्ट्रेशन लाभार्थियों की जो होने की संभावना है वो बहुत कम है। तो साथियों, अगर इलेक्शन के बीच में नहीं होता है तो दोस्तों जैसे ही इलेक्शन समाप्त होंगे उसके बाद लाभार्थियों की जो रजिस्ट्रेशन को लेकर जो जानकारी है वो गवर् सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से स्टेट को दिया जाएगा और फिर स्टेट के थ्रू जो है ब्लॉक में भी ये जानकारी आएगी, तो ब्लॉक स्तर में जो लाभार्थियों की पंजीकरण है वो शुरू कर दी जाएगी। साथियों, डेट अभी नहीं आया है, जैसे ही ऑफिशियल सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से स्टेट को नोटिस भेजा जाता है बाकायदा साथियों हमारे चैनल पर एक वीडियो अपलोड किया जाएगा उसके विषय में और मैं आप लोग को डिटेल जानकारी प्रोवाइड कर दूंगा कि कब से जो रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया है वो शुरू की जाएगी। अब साथियों, दूसरा जो सबसे बड़ा सवाल काफ़ी सारे सब्सक्राइबर्स हमें जो है हमने अपने वीडियोज़ के अंदर कमेंट करके पूछते हैं कि जो 2024-25 का जो न्यू लिस्ट है, यानी कि जो पहली लिस्ट हो बन के तैयार होगी वो कब पब्लिश होगी। तो साथियों 2024-25 का जो लिस्ट है साथियों उसमें सिर्फ 2024-25 के तहत पंजीकृत लाभार्थियों का ही नाम नहीं होगा, बल्कि जितने लाभार्थियों का नाम 2023-24 के तहत पंजीकृत हुए हैं या फिर पुराने फाइनेंशियल ईयर के आधार पर, लेकिन उनका जो दोस्तों जो वेरिफिकेशन है वो नहीं हो पाया था और सिर्फ अभी आवास प्लस के पोर्टल पे ही उनका नाम दोस्तों रजिस्टर्ड है, तो ऐसे लाभार्थियों का भी नाम उसमें शिफ्ट किया जाएगा। तो काफ़ी सारा संख्या में लाभार्थियों के नाम होंगे, बाकी जो न्यू रजिस्ट्रेशन होगा ऐसे भी लाभार्थियों की नाम उसमें डाली जाएगी। साथियों, ये जो लिस्ट पब्लिश करने की डिटेल्स है वो जैसे ही रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया शुरू हो जाएगी धीरे धीरे सभी लाभार्थियों की जो लिस्ट है वो पोर्टल में अपडेट करना स्टार्ट कर दिया जाएगा। रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया शुरू होने के लगभग लगभग 15 से 20 दिनों के बाद पहली जो लिस्ट होगी वो पब्लिश की जाएगी पोर्टल के अंदर और उसी के आधार पर फिर लाभार्थियों को लाभ मिलेगा। अब साथियों, अब बात कर लेते हैं जो तीसरा मेन पॉइंट है साथियों कि लाभार्थियों को कब पैसे मिलेंगे। तो साथियों, पंजीकरण होने के बाद लाभार्थियों की डेटा लिस्ट जो है पोर्टल के अंदर पब्लिश किया जाएगा। पोर्टल में जैसे ही लिस्ट अपलोड होगी दोस्तों उसके बाद सभी लाभार्थियों की जो वेरिफिकेशन है वो कंप्लीट की जाएगी और फिर सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से अलॉटमेंट का इंतजार करना होगा।
जैसे ही सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से इसको लेकर अलॉटमेंट दे दिए जाते हैं, फिर कैटेगरी वाइज कौन से ज़िले में कितने टारगेट्स आएंगे, ब्लॉक में कितने टारगेट्स आएंगे साथियों, उसके बाद आपके पंचायत में कितने टारगेट्स आएंगे, आपके कैटेगरी में कितना टारगेट होगा, उसके आधार पर लाभार्थियों का आवास को सेंशन किया जाएगा और सेंशन होने के बाद लाभार्थियों के खाते में जो पैसे हैं वो ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। तो साथियों ये थी जानकारी प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण 2024-25 के अंतर्गत जितने भी लाभार्थी इस योजना को लेकर इंतजार कर रहे हैं लाभ प्राप्त करने के उद्देश्य से। तो साथियों मैं अपने आप सभी को बता दिया है कि कब रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू होगी, लाभार्थियों की लिस्ट कब पब्लिश की जाएगी और उसके बाद खाते में पैसे कब ट्रांसफ़र किए जाएंगे। साथियों इन तीनों चीज़ों में से जो भी प्रक्रिया जब भी शुरू होती है सबसे पहले जानकारी आपको हमारे चैनल के थ्रू प्रोवाइड किया जाएगा। जो भी ऑफिशियल लेटर आएगी सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से उसको लेकर भी। तो साथियों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा के रखिएगा ताकि जैसी वीडियोज़ जानकारी प्रोवाइड हो साथियों वीडियोज़ के थ्रू मैं आप सभी को जानकारी प्रोवाइड कर सकूँ। धन्यवाद।